नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Puneet और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel defence Astra. दोस्तों आज मैं आपको Eurofighter Typhoon के बारे में डिटेल में बताऊंगा और जानेंगे कि आखिर क्यों भारत ने Eurofighter Typhoon को नहीं खरीदा, और आज मैं आपको इसके Specification and Features के बारे में भी बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Eurofighter Typhoon twin engine वाला मल्टी रोल फाइटर जेट है। Eurofighter Typhoon में दो इंजन लगे हैं, वो हैं यूरोजेट ईजे दो सौ टर्बोफैन इंजन। यह दोनों इंजन मिलकर बिना आफ्टर बर्नर के 120 किलो का न्यूटन थ्रस्ट जनरेट करते हैं और आफ्टर बर्नर के बाद यह दोनों इंजन मिलकर 180 किलो का न्यूटन थ्रस्ट जनरेट करते हैं। Eurofighter Typhoon अपने साथ चार हज़ार नौ सौ छियानवे किलोग्राम तक का फ्यूल कैरी कर सकता है। Eurofighter Typhoon का कॉम्बैट रेडियस एक हज़ार तीन सौ नवासी किलोमीटर है। Eurofighter Typhoon की सर्विस सीलिंग पैंसठ हज़ार फीट है। Eurofighter Typhoon का थ्रस्ट बाय वेट 1.15 है। Eurofighter Typhoon का एम्प्टी वेट ग्यारह हज़ार किलोग्राम है और इसका लोडेड वेट सोलह हज़ार किलोग्राम है और इसका मैक्सिमम टेक ऑफ वेट तेईस हज़ार पाँच सौ किलोग्राम है। बात करें इसके डिजाइन की, Eurofighter Typhoon को 82% कंपोजिट मटेरियल से बनाया गया है और 12% ग्लास फाइबर से इसे बनाया गया है। दोस्तों कंपोजिट मटेरियल से बनाने का मतलब है कि यह रडार से निकलने वाली तरंगों को अब्जॉर्ब कर लेगा, जिसकी वजह से यह रडार की पकड़ में आसानी से नहीं आएगा। साथ ही इसके डिजाइन में कैनार्ड्स का भी इस्तेमाल किया गया है। कैनार्ड्स का काम होता है कि प्लेन को ज़्यादा स्टेबिलिटी देना और ज़्यादा मैन्यूवरेबिलिटी देना, और साथ ही यह कैनार्ड्स एयर ब्रेक्स का भी काम करते हैं। जब प्लेन लैंड हो रहा होता है तो यह कैनार्ड्स ट्रैप हो जाते हैं, जिससे यह एयर ब्रेक्स का भी काम करते हैं। बात करें इसके रडार एंड सेंसर की, Eurofighter Typhoon में यूरो रडार कैप्टर ई लगा हुआ है। इस रडार सिस्टम की रेंज 200 किलोमीटर है, 2 मीटर स्क्वायर टारगेट को लेकर, यानी यह रडार सिस्टम 2 मीटर स्क्वायर के किसी भी टारगेट को 200 किलोमीटर की रेंज में डिटेक्ट कर सकता है। साथ ही यह रडार 20 टारगेट को ट्रैक कर सकता है और 10 टारगेट को एक साथ इंगेज कर सकता है। साथ ही यह रडार सिस्टम 120 डिग्री एंगल यानी 60 degree up and 60 degree down के साथ किसी भी टारगेट को 200 किलोमीटर की रेंज में डिटेक्ट कर सकता है। Eurofighter Typhoon में जिन सेंसर को लगाया गया है वो है missile approach warning system, radar warning receiver, jammer system, passive infrared airborne tracking equipment. यह सब सेंसर Eurofighter Typhoon में लगे हुए हैं। दोस्तों हम वन बाय वन करके इन सेंसर के बारे में बात करते हैं। बात करें मिसाइल अप्रोच वार्निंग सिस्टम की, इस सेंसर की मदद से आपको पहले ही पता चल जाएगा कि सामने से एयर टू एयर या फिर एयर टू ग्राउंड मिसाइल आ रही है। फिर आप अपने काउंटर मेजर सिस्टम की मदद से इस मिसाइल से बच सकते हो और जैम करके इस मिसाइल को मार भी करा सकते हो। बात करें इसके दूसरे सेंसर रडार वार्निंग रिसीवर की, इस सेंसर की मदद से आपको पहले ही पता चल जाएगा कि आप किसी दुश्मन के फाइटर जेट के रडार की रेंज में तो नहीं आ रहे हो। फिर आप अपने काउंटर मेजर सिस्टम की मदद से दुश्मन के फाइटर जेट से बच सकते हो।
बात करें इसके तीसरे सेंसर जैमर सिस्टम की, इस जैमर सिस्टम की मदद से आप दुश्मन के फाइटर जेट के रडार को जैम कर सकते हो। साथ ही आप एयर टू एयर और एयर टू ग्राउंड मिसाइलों को भी जैम कर सकते हो और उन मिसाइलों को मार गिरा सकते हो। बात करें इसके आखिरी sensor passive infrared airborne tracking equipment की, दोस्तों यह सिस्टम आईआरएसटी सिस्टम की तरह ही काम करता है और इस सिस्टम की रेंज चौहत्तर किलोमीटर की है और सबसोनिक टारगेट के खिलाफ इस सिस्टम की रेंज 90 किलोमीटर की है। इस सिस्टम की मदद से आप स्टेल्थ विमान को भी चौहत्तर किलोमीटर की रेंज में ट्रैक कर सकते हो और यह सिस्टम उन टारगेट को भी ट्रैक कर सकता है जिनमें से इंफ्रारेड निकल रही हो और कम इंफ्रारेड वाले टारगेट को भी यह ट्रैक कर सकता है। दोस्तों अब तो आपको पता चल गया होगा कि इसके सेंसर कितने ताकतवर हैं। बात करें इसके रडार क्रॉस सेक्शन की, Eurofighter Typhoon का रडार क्रॉस सेक्शन 0.5 से 1 मीटर स्क्वायर का है। यह रडार क्रॉस सेक्शन इतना कम है कि इसे आसानी से ट्रैक नहीं किया जा सकता। बात करें इसके कॉकपिट की, Eurofighter Typhoon में ग्लास कॉकपिट लगा हुआ है। साथ ही इसमें three full colour multi function head down display MHDD लगी हुई है। साथ ही इसमें direct voice input DVI system भी लगा हुआ है। इसके अलावा इसमें wide angle head up display HUD भी लगी हुई है और साथ ही इसमें hands on throttle and stick HOTA system भी लगा हुआ है। बात करें इसके आर्मामेंट की, Eurofighter Typhoon में तेरह हार्ड पॉइंट लगे हुए हैं और साथ ही ये 9000 किलोग्राम तक का पेलोड ले जा सकता है। Eurofighter Typhoon सभी प्रकार की एयर टू एयर मिसाइलों को फायर कर सकता है। Eurofighter Typhoon में जो एयर टू एयर मिसाइल लगी है वो है मीटियोर मिसाइल। इस मिसाइल की रेंज 150 किलोमीटर है। साथ ही यह एम एक सौ बीस सी एमरा मिसाइल को भी कैरी कर सकता है जिसकी रेंज 105 किलोमीटर है। Eurofighter Typhoon में जो एयर टू ग्राउंड मिसाइल लगी है वो है स्टॉर्म शैडो स्कैल्प मिसाइल। इस मिसाइल की रेंज 500 किलोमीटर है। साथ ही यह टोरस की कैप 350 क्रूज मिसाइल को भी कैरी कर सकता है जिसकी रेंज 500 किलोमीटर से ज्यादा है। Eurofighter Typhoon जिन बमों को फायर कर सकता है वो हैं पेवे सीरीज के laser guided bombs LGB, small diameter bombs SDB, joint direct attack munition JDM bombs और स्पाइस 250 बॉम्ब्स। यह इन सब बमों को फायर कर सकता है। दोस्तों यह थी Eurofighter Typhoon को लेकर पूरी जानकारी। दोस्तों आखिर क्यों भारत ने Eurofighter Typhoon को नहीं चुना और इसकी जगह राफेल को खरीदा? दोस्तों Eurofighter Typhoon को फोर मल्टीनेशनल कंट्री ने मिलकर बनाया है, इस वजह से भारत ने Eurofighter Typhoon को नहीं चुना। दोस्तों भारत नहीं चाहता था कि हम किसी ऐसे फाइटर जेट को खरीदें जिसे दो से ज़्यादा देशों ने मिलकर बनाया हो। दोस्तों किसी भी देश के साथ हमेशा अच्छे रिश्ते नहीं होते, कहीं ऐसा ना हो कि हम Eurofighter Typhoon ले लें और हमारे किसी ऐसे देश से रिश्ते खराब हो जाएं जिसने Eurofighter Typhoon बनाया हो। दोस्तों ऐसे में हमें Eurofighter Typhoon के पार्ट्स भी नहीं मिलते, इस वजह से भारत ने Eurofighter Typhoon को रिजेक्ट करके राफेल को चुना। दोस्तों Eurofighter Typhoon भी राफेल से कम नहीं है। दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या भारत को Eurofighter Typhoon को खरीदना चाहिए या नहीं? आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हो और मैं कोशिश करूंगा दोस्तों आपके कमेंट का reply करने की। दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा देना ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं दोस्तों हम आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।